तो नमस्कार दोस्तों, आज दोबारा इस वीडियो में आप सभी का स्वागत है। आज की जो वीडियो है, ये वीडियो यूट्यूबर्स के लिए ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, जो यूट्यूब पे वीडियो बना रहे हैं उनके लिए ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, जो बिगिनर हैं यूट्यूब के ऊपर उनके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट वीडियो है। तो आज की इस वीडियो के अंदर मैं आप लोगों को बताऊंगा vidIQ जो सॉफ्टवेयर है वो कैसे काम करता है, वो आपको इंस्टॉल करना चाहिए या नहीं करना चाहिए, और अगर आप उसको इंस्टॉल करते हो तो कैसे आपको यूज करना है। मैं अभी आपको लैपटॉप के बारे में बताऊंगा कि लैपटॉप पे जो आपकी Chrome extension है उसमें आपको उसको कैसे इंस्टॉल करना है और आप उसको कैसे यूज कर सकते हो और उसके क्या क्या फीचर्स हैं, वो सारी चीज़ें आज मैं इस वीडियो के अंदर बताने वाला हूं। तो चलिए जल्दी से इस वीडियो को शुरू करते हैं और मेरे लैपटॉप की स्क्रीन पे मैं आपको सारी चीज़ें बताऊंगा कि आप कैसे कैसे उसको यूज करोगे और कैसे आपको इंस्टॉल करना है। सबसे पहले मैं आपको बताता हूँ कि आपको ये सॉफ्टवेयर यूज करना चाहिए, सेफ है या नहीं है, क्योंकि बहुत सारे लोगों को लगता है कि इससे मेरा YouTube channel तो हैक नहीं हो जाएगा। ऐसा कुछ नहीं है। जो सॉफ्टवेयर्स होते हैं ये यूट्यूब से सर्टिफाइड होते हैं, क्योंकि जो चैनल्स होते हैं, जो यूट्यूब है या फिर कोई और भी वेबसाइट है जहाँ से आप ये सब चीज़ें यूज करते हो, ये यूट्यूब अपनी एपीआई और कंपनियों को बेचता है। तो उससे क्या होता है, यूट्यूब को अर्निंग मिलती है और यूट्यूब उससे अपनी जो डाटा है वो शेयर करता है। जैसे वो ये शेयर करता है कि ये जो यूट्यूबर है या ये बंदा है ये क्या क्या यूज कर रहा है, ये कौन सी तरह की वीडियो ज़्यादा देखता है, या इसके यूट्यूब अगर चैनल है तो किस टाइप की यूट्यूब वीडियोस डालता है, तो उसके अकॉर्डिंग इसको कैसी वीडियो देनी चाहिए, तो वो सारी चीज़ें एपीआई के थ्रू काम करती हैं। तो ये सॉफ्टवेयर बिल्कुल सेफ है, आप बिल्कुल इसको यूज कर सकते हैं। अभी मैं आपको बताता हूँ कि आपको क्रोम के अंदर इसको कैसे यूज करना है। तो उसके लिए आपको अपना क्रोम ओपन कर लेना है। पहले मैं आपको दिखाता हूँ कि ये कैसा दिखाई देता है सॉफ्टवेयर इंस्टॉल होने के बाद। जैसे आप ये इंस्टॉल कर लोगे इस सॉफ्टवेयर को, तो यहाँ पे इसका बराबर में पूरा डिटेल आने लग जाएगी। जब आप यूट्यूब चलाओगे या अपना चैनल ओपन करोगे तो यहाँ पे आपको बराबर में इसकी पूरी डिटेल दिखाई देगी। आप किसी वीडियो के ऊपर क्लिक करोगे तो ये उसकी पूरी डिटेल आपको बता देगा कि आपकी जो वीडियो है वो किस टाइप की वीडियो है, क्या उसमें फीचर्स हैं, क्या क्या अच्छी चीज़ें हैं, वो सारी डिटेल्स यहाँ पे बता देता है। तो ये हमारा यूट्यूब स्टूडियो है, ये हम ओपन करेंगे तो आपको यहाँ पे दिखाई दे रहा होगा कि यहाँ पे ये ट्यूब बडी है, इसके बराबर में यहीं पे ये एक्सटेंशन है vidIQ की, जो ये आ गई एक्सटेंशन, ये थोड़ा स्लो होती है। तो ये सारे फीचर्स मैं भी आपको बताऊंगा। पहले मैं आपको बताता हूँ कि आपको इसको इंस्टॉल कैसे करना है। इंस्टॉल करने के लिए आपको न्यू टैब पे जाना है। आप दो तरीके से इसको इंस्टॉल कर सकते हो। पहला तो है vidIQ की जो है वेबसाइट है, vidIQ की वेबसाइट पे आपको जाना है। यहाँ जैसे आप ऊपर क्लिक करोगे vidIQ की वेबसाइट के ऊपर, तो यहाँ पे आपको एक एक्सटेंशन का ऑप्शन मिलेगा, आपको एक्सटेंशन के ऊपर क्लिक करना है और यहाँ पे इंस्टॉल Chrome extension आ जाएगा। या तो आप यहाँ से इंस्टॉल कर सकते हो या फिर आप डायरेक्ट यहाँ से जो ऐप्स हैं google chrome की वहाँ पे जाना है, आपको वेब स्टोर पे जाना है और वेब स्टोर पे जाने के बाद आपको यहाँ पे vidIQ सर्च करना है।
vidIQ जैसे ही आप सर्च करोगे तो vidIQ आ गया है यहाँ पे vidIQ dot com. तो आप यहाँ से भी इसको क्लिक करके, जैसे मैंने अभी यहाँ पे मेरी Chrome extension जो इंस्टॉल्ड है आपको यहाँ से इंस्टॉल कर लेनी है। ये आपका लॉगिन मांगेगा, आपको उस जीमेल आईडी से लॉगिन करना है जिस जीमेल आईडी से आपका यूट्यूब का अकाउंट है। तो अगर आप उससे इंस्टॉल कर लोगे तो आपका ये कुछ ऐसा यहाँ पे इंटरफेस आने लग जाएगा। और इस इंटरफेस में ये आपको बता रहा है कि आपका जो चैनल है लास्ट बारह महीने की डिटेल में कितना घंटे का वॉच टाइम आया है, लास्ट साठ मिनट में कितने व्यूज़ आए हैं, कितने सब्सक्राइबर हैं और सब्सक्राइबर बढ़ रहे हैं घट रहे हैं, वो सारी चीज़ें आपकी यहाँ पे बताएगा। उसके बाद अगर आप यहाँ पे क्लिक करोगे इसके तो यहाँ पे आपको डेली के, जैसे अगर आपका YouTube channel है तो डेली क्या आइडियाज़ हैं कि आप किस तरह की वीडियोस बना सकते हो। डेली ये तीन आइडिया फ्री में देता है। उसके अलावा जो बाकी का आइडिया है उसके लिए आपको पे करना पड़ेगा। पहले आप इसका फ्री वाला प्लान यूज़ कीजिए। जैसे सेव्ड आइडिया में मैं डेली देखता हूँ तीन आइडियाज़ जो होते हैं वो तीन में देख लेता हूँ और जो मेरे को अच्छा लगता है मैं सेव कर लेता हूँ, वरना यहाँ से मैं डिसमिस कर देता हूँ। ये मेरा जो YouTube के लिए जो मैंने ऐप इंस्टॉल कर रखी है अपने मोबाइल फ़ोन में, मैं वहीं से ये सब चीज़ लॉगिन कर लेता हूँ। आप सेम आईडी से यहाँ और वहाँ लॉगिन करके अपना डाटा यहाँ से वहाँ दिखा सकते हो और चेक भी कर सकते हो। उसके बाद यहाँ पे कीवर्ड इंस्पेक्टर है, इसमें आप कीवर्ड डाल के सर्च कर सकते हो कि किस कीवर्ड पे कौन सा चैनल है जो सबसे ज़्यादा जिसकी वीडियोज आ रही है, या आपका कंपटीटर है तो उसकी कौन सी वीडियोज आ रही है और किस कीवर्ड पे कौन से टाइप का चैनल ज़्यादा चल रहा है। जैसे मैं यहाँ पे अगर काइन मास्टर लिखता हूँ तो यहाँ पे आपका आ गया कि काइन मास्टर का जो सर्च वॉल्यूम है पाँच लाख सत्रह हज़ार है और ये सबसे ज़्यादा सर्च हो रहा है। यहाँ पे इसकी प्रिडिक्शन भी दिखा रहा है। उसके बाद यहाँ मोस्ट व्यूड आ जाएगा, उसमें भी आपके बहुत सारे, यहाँ पे आप नीचे तक जाते रहोगे आपके अलग अलग फीचर्स आते रहेंगे। और यहाँ पे अभी के टाइम में क्या सबसे ज़्यादा देखा जा रहा है वो भी देखने के लिए यहाँ पे आपको मिल जाएगा। और उसके बाद यहाँ नीचे चैनल की आप अगर Audit करना चाहते हो अपने चैनल की तो वो यहाँ से कर सकते हो। मैं इसको ज़्यादा लंबी नहीं करूँगा वीडियो, आप ये ओपन करोगे यूज़ करोगे तो आपको अपने आप समझ आ जाने लग जाएगा कि ये क्या क्या बता रहा है और क्या आपके लिए ज़रूरी क्या नहीं है। तो इसका डैशबोर्ड है, डैशबोर्ड पे अगर आप जाओगे vidIQ के डैशबोर्ड पे ये आपके पूरे चैनल के बारे में डिटेल देगा कि कितने व्यूज़ आ रहे हैं, कितने सब्सक्राइबर हैं और कितना वॉच टाइम आ रहा है, सारी चीज़ों की डिटेल यहाँ पे आपको देगा। और आपने जो कंपटीटर सेलेक्ट कर रखे हैं वो भी यहाँ से आपको ये दिखाने लग जाएगा कि आपके कंपटीटर ने किस तरह की वीडियो बनाई है और किस चीज़ की वीडियो ज़्यादा बनाई है। और यहाँ पे आपका भी दिखाएगा कि कौन सी वीडियो पे कितने व्यूज़ हैं और कौन सी वीडियो ज़्यादा चल रही है। तो उसके अलावा और क्या इसका फ़ायदा है वो मैं आपको बताने वाला हूँ। आपको क्या करना है, आपको YouTube channel पे जाना है। जैसे आप कोई टॉपिक सर्च कर रहे हो, आप या ये देख रहे हो, आपको कोई वीडियो बनाई है, उस वीडियो के लिए आपको टैग चाहिए, तो आप अगर वो टैग ढूंढोगे तो आपको क्या करना है, आपको यहाँ पे क्लिक करना है, वो आपका कंपटीशन या जो भी आपका वो कीवर्ड आपको यहाँ पे लिखना है। जैसे यहाँ पे मैं लिखता हूँ काइन मास्टर के बारे में ही लिखता हूँ यहाँ पे। जैसे ही मैं काइन मास्टर सर्च करूँगा तो यहाँ पे काइन मास्टर की डिटेल आ जाएगी। उसके बाद यहाँ पे जो वीडियो है वो वीडियो आ गई है। उसके बाद यहाँ बराबर में देख सकते हो कि vidIQ का पूरा पैनल खुल गया है। यहाँ पे आपको नीचे इसकी सारी डिटेल दिखेगी कि वॉल्यूम कितनी है, इसकी कंपटीशन कितना है इस चैनल के ऊपर या इस कीवर्ड के ऊपर कितना कंपटीशन है, और इस जो मोस्ट रिलेटेड कीवर्ड है वो कौन कौन से हैं, वो ये वाले कीवर्ड हैं जो मोस्ट रिलेटेड है। उसके बाद यहाँ पे आपकी रिलेटेड जो क्वेरी है वो सारी आपको यहाँ पे दिखाई देगा। उसके बाद आपको किसी एक वीडियो के ऊपर क्लिक करना है। जैसे ही मैंने इसी एक वीडियो के ऊपर क्लिक किया है तो जैसे ही कोई आप वीडियो ओपन करोगे तो उस वीडियो की पूरी डिटेल आपको यहाँ पे आ जाएगी। ओवरव्यू इसका जो vidIQ के अकॉर्डिंग कितना है स्कोर, और इसके व्यूज़ कितने आ रहे हैं पर आवर, अब तक टोटल कितने व्यूज़ आ चुके हैं, इसके लाइक्स कितने हैं, उसके अलावा इसका seo कितना अच्छा है वो भी आपको यहाँ पे दिखाई दे देगा, और एंगेजमेंट कितनी है लोगों की वो भी दिखाई देगा। उसके बाद आपको यहाँ पूरी डिटेल बता देगा कि कितना डिस्क्रिप्शन है, रेजोल्यूशन कैसा है, सारी चीज़ें आपको बताएगा। और नीचे आपको इस वीडियो के सारे टैग्स भी मिल जाएंगे कि इस वीडियो के अंदर क्या-क्या टैग्स हैं और इस चैनल के क्या-क्या टैग्स हैं वो भी सारे आपको मिल जाएंगे, और पूरी चैनल के बारे में यहाँ पे डिटेल मिल जाएगी। उसके बाद अगर आपको ये टैग्स लिखने नहीं है अपनी वीडियो में तो आपको सिंपली यहाँ से एक्सपोर्ट भी कर सकते हो और आप यहाँ से इनको कॉपी भी कर सकते हो। कॉपी करने के बाद जब भी आप अपनी वीडियो अपलोड करोगे तो डायरेक्ट ये टैग अपने उसमें इंस्टॉल कर सकते हो और इनको यूज़ कर सकते हो। और इसके अलावा और भी बहुत सारे फीचर्स हैं vidIQ के, जिसके अंदर आपको अपने पर्सनल चैनल की ग्रोथ के बारे में पता लगेगा, जिससे आप अपने व्यूज़ बढ़ा सकते हो। इसके अलावा एक और ऐप है ट्यूब बडी, जिसके बारे में आज मैं ये नहीं बताऊंगा इस वीडियो के अंदर। अगर आपको ये वीडियो पसंद आती है तो मैं ट्यूब बडी के बारे में वीडियो बनाऊंगा, वो भी एक ऐसी सेम ऐप है और इन दोनों का पेड प्लान्स भी हैं। मैं सिर्फ यही बोलूँगा कि पहले आप इसका फ्री वाला प्लान यूज़ करके देखिए, अगर आपको सही लगता है और आपको फ़ायदा होता है तो आप पेड प्लान लीजिए। मैं खुद अभी तक मैंने पेड प्लान नहीं लिया है, मैं इसका अभी तक फ्री वाला वर्जन ही यूज़ कर रहा हूँ। बाकी आप जब इसको यूज़ करोगे तो आपको और ज़्यादा अच्छे से इसके बारे में पता लगेगा। और अगर ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। मिलते हैं अगली किसी वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।